हाई गाईज वेलकम बैक टू माई चैनल तो कल मैंने आप से कुछ पांच पर करके उपड़न शेयर किये थे आज मैं आप से कुछ फेस पैक सेयर करनी वाले हैं तो सबसे पहला फेस पैक है उसके लिए हमें चाहिए कोकोनट मिल के लिए कोकोनट मिल्क हमारी स्कीन खुड देन 15-20 मिनट बात आप इसे वाश कर लिए और आपके चेहरे में एक ग्लू और शाइन होगा ती इफेक्टिव फेस पैक है सेकंड है हमारा राइस फ्लोर यानि की चावल का आठा तो यह आसानी से आपके घर में अवलेबल हो जाता है इसके बाद हमें चाहिए चंदन का इसके साथ हमें चाहिए चंदन का और यह आपको बड़ी आराम से स्टोर पे अबलेबल हो जाएगा तो एक चंदन पॉडर लेंगे इसके बाद हम इसमें एड़ करने बने रोज वाटर जो हमारी स्किन को क्लिकुल टोन करते का स्किन को ठंडम देगा और स्किन से जो भी इ आपको चमकना है ग्लो करना है और सब जदा कुसुरत दिखना इस पैक से आपका मैंड रेक्स होईगा और चेहरा जो है आपका बहुत ज्यादा उभर कर पिंक नजर आएगा क्या पढ़ते हैं अपने फूर्थ पेस पैक की तरफ यानि कि स्किल्द हमें चाहिए दूद में भीगोना है जैसा कि आप सब जानते हैं कि मिल्क में लेक्टिक ऐसे होता है जो हमारे स्किन को बहुत जदा हाइड़ेट करता है और स्किन से इंप्यूटिस को भी दूद करता है तो रात बार हमें आनि कि 24 आवर्स के लिए इसे इसे सुख करके छोड़ देना है पील कर लएना जिया और जो धूर में हमें इसको भी हो जाए तर उसी दूर में इसको पीश करके इसका एक ओने हाने को पेश्ट स्टरा नहीं चाहिए हैं हमें बेलकुल फाइन पेश्ट चाहिए जो हमारी स्किन के लिए बहुत ज्यारा वेश्या जाए और इसकिन में जो ड्राय स्किन के समस्य है उसे भी धूर करेगा इसे मिस करके अपलाई कर लेना है और 20-25 मेर बाद आपके पाने उसे वाश कर देजिए आपका चेरा कितुना जदा निखर गया है और उसमें कितनी जदा जमक और शायन होगी और ड्रायनिस के समस्या भी आप और वर कैबालों के बार चाहिए हमें कवकर आपके पास चनलना को तेल नहीं है और शच्छा अपलाभा त्यल कर रेल में इसके औरạo की ऑप मश्चा एप चनलना ठाख दो आरेलरों को रहीं होक्त है गश्के कर दो के बार वी आप ले सकते हैं यहाथ आपके बाद त्सक्ता और माइंड भी आपका करें तो दो तो तीन चिन ड्रॉक्स आपको मिला लेनी है उसके से मिक्स कर लेना है और दस मैट के लिए आपको इसे लगा के छोड़ देना है और उसके बाद दस मेट बाद आप इसे पांच मेट के लिए मसाज दीजी सर्कुलर में आप्टर आप प्रेक्स हो गया और स्किन एकड़ा क्लीन हो गई है जो उसमें दाग धबेते वह भी दूर हो गया उसके बाद हमें चाहिए तर्मरिक दिना हल्दी के तो कोई पेस्पैक कम्पेटी नहीं हो तो यह सबसे ऑप्शनल ता भी और सबसे बहतर भी है उसके बाद हमें चाहिए हनी अनिकी टर्मरिक हनी और सबसे ज़्यादा जरूरी चीज लेमन तो लेमन एक नेचरल क्लेंजर है जो हमारी स्किन से प्राक्तिक रूप से सारी डर्ट सारी गंद की जमा और और तेल को निकलता है तो इन सबको मिस कर लेना है इसको अपलाई करना इससे आपकी रिंखल की सम सबस्क्राइब दूर हो जाएगी आपके चेर में पिंपल्स है एकने हैं वह भी कम हो जाएंगे इस किन डिहाइड हो जाएगे और सकीन के नीचे आखों के नीचे डाक स्पॉट है वह भी रिमूब हो जाएगे तो यह बहुत ही इफेक्टिव फेस पैक्स है इन्हें आप कीजिए और इस्तेवार अपने चेरे को बिल्कुल चमकाईए और सबसे जधा सुन्दर और खुबसूरत देखिए तो आई वोब मेरी ये वीडियो आपके लिए हैलफुल होगी आपके काम की होगी तो मिलते हैं आप से नेस वीडियो में तो मेरे चैनल को देखने लिए आ कीजिए और होगी है वीडियो मेरे नेखिए और खुबसूरत देखिए हैं आपतेधर खुबसूरत अपके लिए से